स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। तो कल का दोस्तों फोकस बहुत ही ज्यादा क्लियर है, बहुत ज्यादा क्लियर है। और अगर आप देखेंगे तो कल पूरी तरीके से हम लोग वर्क करेंगे इस पर्टिकुलर रेंज में, और आप देखेंगे कि ये रेंज जो होगी, ये जो पर्टिकुलर रेंज होगी, ये काफी ज्यादा इंपैक्ट करने वाली है कल। कल ये जो रेंज है ये काफी ज्यादा इंपैक्ट करने वाली है। और अगर यहाँ पे हल्का सा भी क्लू मिलता है सेल ऑन राइज का, तो आपको अच्छे लेवल मिल सकते हैं यहाँ से। ये देखिएगा, ये लेवल से आपको अच्छे लेवल मिल सकते हैं, जिसमें आप देख रहे हो कि तकरीबन तकरीबन देखिएगा काफी अच्छा यहाँ पे डाउनफॉल आया था। ये देखिए डाउनफॉल आया था, अभी देखिए आपको देखने को मिल रही है फिर निफ्टी अराउंड यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे अराउंड देखने को मिल रही है। तो मुझे लगता है बीस चार सौ बीस पाँच सौ पचास ये बहुत ही बड़े हर्डल हैं, जहाँ पे अगर फिर निफ्टी आता है तो सेलिंग प्रेशर आएगा। लेकिन सेलिंग प्रेशर का कंफर्मेशन कैसे रहे? कल भी मेरी स्ट्रैटेजी पहले 10 मिनट या 15 मिनट यही है कि पहला स्कैल्प, मार्केट कहीं पे भी खुले फ्लैट या पॉजिटिव, पहला स्कैल्प नीचे की तरफ हो जाए, जो कि बहुत सारे लोग सैटरडे, संडे और फ्राइडे देखिएगा पोजीशन होल्ड करके लेके गए हैं 3 दिन। और आपको पता है कि यहाँ पे जी ट्वेंटी समिट जो है वो खत्म हो चुकी है, 10 तारीख को खत्म हो चुकी है। तो आपको पता है कि अब वो जो इम्पैक्ट आएगा, वो जो भी चीजें निकली ठीक है, हाँ हूं, उसके हिसाब से मार्केट ओपन हो जाएगा। Then after that reality में आपको आना पड़ेगा कि इन्फ्लेशन का डेटा काफी डिफिकल्ट है, हमारा करेंसी लगातार डेप्रिशिएट हो रहा है, ग्लोबल में डॉलर अच्छा नहीं है, और आप देखेंगे जो टेंसिफाइड देखिएगा कुछ, अ, सिचुएशन बनी हुई है, वो तो बनी हुई है। तो मेन मुझे लगता है कि फ्लैट या देखिएगा अगर पॉजिटिव ओपन हो जाता है तो यहाँ पे मुझे लगता है बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, आ, तकरीबन तकरीबन बीस पाँच सौ पचास के लेवल के आसपास, और वहाँ से सेलिंग प्रेशर यानी कि मार्केट ओपन होने के बाद गैप अप या पॉजिटिव ओपन होने के बाद फिर निफ्टी अगर यहाँ पे कहीं खुलता है तो फिर निफ्टी बैंक निफ्टी और निफ्टी के कंपैरिजन में सबसे ज्यादा वीक है, सबसे ज्यादा वीक है। तो सबसे पहला सेलिंग प्रेशर फिर निफ्टी में देखने को मिलेगा। इसके लिए मैंने दो चीजों को कंसीडर किया है। पहला है H D F C bank को, जिसमें मैं ये देखूँगा कि H D F C bank क्या 1642 के लेवल के आसपास आ रहा है या 1634 के लेवल के आसपास आ रहा है। तो अगर H D F C bank 1634 या अड़तीस, 1638 या वन सिक्स, अ, फोर टू के लेवल के आसपास कहीं देखने को मिलता है तो वहाँ पे बहुत सारे लोगों ने स्टॉक को होल्ड कर रखा है, सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा, क्योंकि पहली बार स्टॉक यहीं से देखिएगा डाउन गया था। तो ये जो है H D F C bank में अगर वहाँ पे हर्डल फेस होता है तो तुरंत मैं फिर निफ्टी पे देखिएगा इन द मनी के पुट के साथ जाना चाहूँगा। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक को भी मैं फोकस करूँगा क्योंकि ये अभी तक उतने मोमेंटम से नहीं भागा है जितने मोमेंटम से अदर स्टॉक भाग रहे हैं। तो अगर आप देखेंगे तो 980 पहला इनके लिए हर्डल होगा और 992 इनके लिए दूसरा हर्डल होगा। तो अगर 980 992 के बीच में आईसीआईसीआई बैंक भी हर्डल फेस फेस करता है और मार्केट लगातार इस हफ्ते में अगर देखेंगे तो तीन दिन लगातार ओवरबॉट जोन की ट्रेजेक्टरी में है, यानी कि जो मार्केट है वो पूरी तरीके से ओवरबॉट जोन में आपको देखने को मिल रहा है। तो ऐसे ओवरबॉट जोन में एक प्रॉफिट बुकिंग बन सकती है फिन निफ्टी में और उसी पे स्कैल्प करना है। उसी पे क्या करना है, आपको स्कैल्प करना है। तो मैंने आपको लेवल बहुत क्लियर कर दिए। पहला तो देखिएगा यहाँ पे हर्डल फेस होगा पहला, देखिए आपको देखने को मिलेगा बीस तीन सौ पचास से बीस चार सौ के बीच में, बीस तीन सौ पचास से बीस चार सौ के बीच में अगर H D F C bank और आईसीआईसीआई बैंक परफॉर्म करते हुए आपको देखने को ना मिले तो आप समझ लीजिएगा मार्केट देखिएगा प्रॉफिट बुकिंग के स्कैल्प के लिए रेडी है। मूव भले छोटा होगा बड़ा होगा ये नहीं पता, लेकिन छोटा मूव आपको आराम से मिलेगा। तो ये आपको यहाँ पे एक अच्छा सेटअप रेडी देखने को मिल रहा है जिसपे आप कल वर्क कर सकते हैं और देखते हैं कल क्या होता है। और अगर एनालिसिस देखिएगा इस तरीके के और चाहते हैं तो वीडियो के नीचे यस कमेंट करना मत भूलिएगा। Thank you so much.